नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं the inside story. तो संसद से विपक्ष की आवाज को गायब किया जा रहा है, संसद के बाहर धकेला जा रहा है, उन्हें निलंबित किया जा रहा है और ये जो आवाजें हैं वो सिर्फ विपक्ष की हैं और विपक्ष ये आरोप लगा रहा है सत्ता पक्ष पे कि हमें बोलने नहीं दिया जा रहा है। और इसका एक उदाहरण हमारे सामने भी है। पहले Lok Sabha से तैंतीस सांसदों को बाहर कर दिया गया, निलंबित कर दिया गया। उसके बाद Rajya Sabha से पैंतालीस लोगों को बाहर कर दिया गया। इससे पहले चौदह लोगों को बाहर किया गया था, जिसमें एक Rajya Sabha से और तेरह Lok Sabha से सांसद थे। कुल मिलाकर बानवे सांसद, बानवे सांसद ऐसे हैं विपक्ष के जिन्हें सदन से या तो Rajya Sabha से या तो Lok Sabha से बाहर कर दिया गया है। क्या संकेत, क्या संदेश देने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी या सत्ताधारी पक्ष कर रहा है, आज इस पर चर्चा करेंगे। डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी हमारे साथ हैं। संजीव जी, कैसे देखा जाए बानवे सांसद, मतलब मैं इतिहास भी जानना चाहूंगा कि क्या ऐसा कभी हुआ है और अगर इस बार हो रहा है तो क्या उसका कोई स्पेसिफिक रीजन नजर आता है कि हाँ ये मुद्दा गलत है और इस पे ज्यादा हंगामा कर रहे हैं, या फिर सांसदों ने कुछ ऐसा बर्ताव किया सदन के अंदर कि उनको बाहर ही जाना चाहिए? क्या पूरी जो ओवरऑल तस्वीर बन के आ रही, कैसे देखा जाए इसको?
देखिए, आपने पूछा कि ऐसा पहले हुआ है क्या, तो एक बार उन्नीस सौ नवासी में, नाइनटीन एटी नाइन में ऐसा हुआ था वाकया कि तिरसठ सांसदों को बाहर किया गया था।
हम्म
उस वक्त वजह यह बनी थी कि राजीव गांधी की सरकार के दौरान एक रिपोर्ट आई थी इंदिरा गांधी की हत्या पर, और इंदिरा गांधी की हत्या पर जो रिपोर्ट आई थी, ठक्कर कमीशन उसका नाम था।
हम्म
ठक्कर कमीशन की रिपोर्ट में ये कहा गया था कि जो आ, हत्या की साजिश है उसमें कहीं ना कहीं लेना देना आर के धवन का है।
हम्म
तो आर के धवन उस वक्त राजीव गांधी की टीम में थे और उसके पहले वो इंदिरा जी के साथ थे।
हम्म
तो क्या इनसाइडर जॉब था ये, और इस पर खुलासा की जाए और मांग इस बात की उठी कि इस पर सरकार का बयान हो।
हम्म
तो उस क्रम में जो हंगामा हुआ उसमें तिरसठ सांसद बाहर कर दिए गए। हालांकि ये तीन दिन का ही था और बाद में एक अपॉलॉजी आई और उसके बाद फिर आ, सभी सांसद वापस हो गए। तीन दिन के लिए हुआ था वो। पर अभी जो हुआ है अभी जो हुआ है वो तो उसका कोई इतिहास में सानी नहीं है।
क्योंकि बानवे सांसद, आप ये मानकर चले पिछले एक सप्ताह के भीतर तीन तीन चार दिनों में बानवे सांसद बाहर कर दिए गए, सब के सब विपक्ष के, जैसा कि आपने बताया,
तीन दिन में मानिए, हम्म उस समय तिरसठ थे एक दिन में, यहाँ पर अठहत्तर हो गए एक दिन में, आज आज के आज ही।
एक दिन में, जहां और ये रिकॉर्ड बन गया। और तेरह तारीख तक, तेरह दिसंबर तक सब कुछ सामान्य चल रहा था।
हम्म
जो प्रोडक्टिविटी थी संसद की वो भी जायज थी और तरीके से चीजें चल रही थी। चार तारीख से आपको याद है संसद शुरू हुआ था। तेरह तारीख को वो घटना घटती है जब इंट्रूडर्स घुस जाते हैं और उसके बाद चौदह तारीख से विपक्ष की ये मांग होती है कि आप सरकार की तरफ से आए गृह मंत्री और पक्ष अपना रखें कि कैसे हुआ ये ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी और अगर सुरक्षा में चूक हुई है तो इसका बयान जो है वो दिया जाए और क्या आगे किया जाए ताकि ऐसा न हो, इस बारे में आप बताइए और एक चर्चा करवाइए ताकि हम भी अपना सजेशन दे सके कि इस तरह की घटनाएं कैसे नहीं होंगी, क्योंकि पार्लियामेंट जितना आपका उतना हमारा है।
हम्म हम्म हम्म
तो विपक्ष को ये लगता है कि तो ये दो मांगे जो है हमें करनी थी, बड़ी जायज मांगे हैं हमारी, लेकिन सरकार ने मना कर दिया। तो शुरुआती दिन तो कन्फ्रंटेशन देखा हमने हिमांशु, लेकिन जैसे ही गृह मंत्री ने ये बात कही और ये बात आ, उन्होंने एक मीडिया के कार्यक्रम में, एक टेलीविजन चैनल के कार्यक्रम में एक बयान जैसी कुछ बात कह दी कि ये बड़ी गंभीर चूक है और इस पर हम आ, आ, तहकीकात कर रहे हैं, स्पीकर साहब के दायरे में आता है वगैरह वगैरह, जो भी बातें उन्होंने वो कही, उस पर विपक्ष को नाराजगी हुई कि यही बात तो हम चाह रहे थे कि वो संसद के भीतर कहे।
हम्म संसद में क्या? हम्म
अमूमन ये परंपरा होती है कि कोई भी बड़ी बात या कोई भी बात गृह मंत्री या प्रधानमंत्री जब कहते हैं संसद सत्र के दौरान तो संसद में ही कहते हैं और बाहर बोलने की परंपरा नहीं है।
हम्म
तो ये बाहर क्यों बोला जा रहा है, भीतर क्यों नहीं बोला जा रहा है? दो ही दिन बीते, इस वीकेंड में प्रधानमंत्री ने एक अखबार को भी इंटरव्यू दिया, उसमें भी उन्होंने चिंता जाहिर की और कहा कि जहां जांच चल रही है, उसमें उन्होंने ये कहा कि शायद डिबेट की उतनी जरूरत नहीं है जितने इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है।
हम्म
अब ये बात नागवार गुजरी आज विपक्ष को कि कौन सी ऐसी बात हो गई, हमने क्या मांग दिया कि डिबेट तो होना ही होना ही चाहिए, हर छोटी बात पर हम आपस में चर्चा करते हैं, जहां संसद की गरिमा का सवाल है वहां डिबेट नहीं होगी।
हम्म
और इसी मांग के तहत आज हंगामा हो रहा था। हम लोग देख रहे थे सद, सदस्य आसन तक जा रहे थे और मांग कर रहे थे कि आप बुलाइए गृह मंत्री को, प्रधानमंत्री को, और गृह मंत्री और प्रधानमंत्री आए नहीं है उसके बाद से सदन में।
हम्म
तो ये ये भी नाराजगी थी कि कोई वैल्यू ही नहीं दे रहा है संसद को। जब हम चुन के आए हैं यहाँ पर तो हम आपसे उत्तरदायित्व मांगते हैं, अकाउंटेबिलिटी मांगते हैं, तो आप आएंगे नहीं तो कैसे होगा।
हम्म
और उसी क्रम में ये इतनी बड़ी घटना घट गई।
जवाबदेही तो तय होनी चाहिए। सुरक्षा चूक का मसला है। दो हज़ार एक में ऐसी घटना घटी थी, हालांकि इस बार कोई ऐसी आतंकवादी घटना नहीं थी, लेकिन वो बड़ा रूप ले सकती थी। अगर यहाँ पर इतना सिक्योरिटी लैप्स है तो ये बड़ी घटना में भी तब्दील हो सकता था। ये सारी बातें ठीक है। विपक्ष अगर मांग कर रहा है तो क्या उसे संसद से बाहर कर देना चाहिए? और क्या इतनी बल्क में सांसद, मतलब बानवे सांसद अगर बाहर कर दिए तो विपक्ष का मतलब समझिए आपने ज्यादातर विपक्षी सांसद बाहर ही कर दिया, बचा ही कौन? तो बिना विपक्ष के अब संसद चलेगी, ये सत्र तो चलेगा क्योंकि ये पूरे सत्र, शीतकालीन सत्र के लिए सभी बाहर हुए हैं। तो उसमें सरकार क्या चाहती है, हम अकेले ही जो मन करे वो करें, ये नजर आता है। जैसा कि congress आरोप लगा रही है कि तानाशाही कर रही है सरकार, तो क्या यही समझा जाए? और आम आदमी किस तरह से देखे इसको?
देखिए, तीन बड़े लेजिस्लेशन है, कानून बनना है क्रिमिनल लॉज पे, Indian Penal Code, Indian Evidence Act और सी आर पी सी को रिप्लेस किया जाना है नए कानूनों से।
हम्म हम्म
तो आप ये समझिए कि अब तो जो आंकड़े रह गए विपक्ष के, तो वैसे भी बहुत ज्यादा प्रभावी विपक्ष नहीं था Lok Sabha में, Rajya Sabha में जो थोड़ा बहुत था उसकी भी संभावना खत्म हो गई।
खत्म।
तो लेजिस्लेशन जो है वो बहुत आसानी से, जो भी लेजिस्लेशन होंगे वो वो हंगामे में पारित हो जाएंगे। पर मेरा प्रश्न ये है कि वो कैसा सदन होगा जिस सदन में नेता प्रतिपक्ष है ही नहीं।
हम्म वो भी बाहर है।
अब Adhir Ranjan Chowdhury बाहर है,
हम्म
जो उपनेता है गौरव गोगोई वो भी बाहर है, और तमाम नेता दूसरे दलों के बाहर है, जयराम रमेश Rajya Sabha से बाहर है।
हम्म हम्म
उसी प्रकार तो ऐसे में एक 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 स्थिति ऐसी बन रही है कि जैसे लग रहा है कि संसद विपक्ष मुक्त हो गया है और विपक्ष की स्थिति जो है वो बड़ी कमजोर सी वहां पर दिखाई पड़ रही थी।
<laughs>
आज बाहर आपके पास जगह है, आप आकर के प्रोटेस्ट करिए।
हम्म
और इस तरह से हम देखते हैं कि जो आचरण है प्रोटेस्ट का वो बर्खास्तगी की वजह बन जाए, ये एक नई नजीर है।
देखिए, इस संसद में जो भी थोड़ा बहुत अनुभव है कवर करने का, तो प्रोटेस्ट तो ऑपोजिशन करेगा ही, क्योंकि उसके पास आंकड़े नहीं है। तो अपनी बात अगर मनवानी है तो उसमें प्रोटेस्ट जो है वो एक हथियार की तरह होता है, और कई बार प्रोटेस्ट जायज भी होता है, जरूरी भी होता है,
पर संसद में नहीं बोलेंगे तो बोलेंगे कहां जाकर?
क्योंकि उनके पास जवाबदेही है, विपक्ष को जवाबदेही है।
हम्म
देखिए, उनके पास आंकड़े कम है तो क्या आप लड़ेंगे नहीं?
हम्म
अगर कोई गलत कानून बनेगा तो आप क्या उस कानून को बनते हुए देखते रह जाएंगे? आप आपकी जिम्मेदारी है। बड़े विद्वान नेता हुए अरुण जेटली और सुषमा स्वराज, तो मुझे याद है दो हज़ार बारह में जब टू जी के ऊपर बहस चल रही थी और लगातार एक के बाद एक दिन जो है वॉश आउट हो रहा था कुछ इसी तरह से, तो उस वक्त पूछा गया था कि साहब आप तो सदन चलने नहीं देते हैं, तो कैसे होगा ये, आप कोई कानून पारित नहीं होगा, कोई विधायी कार्य नहीं होगा। तो उन्होंने कहा था कि प्रोटेस्ट करना विपक्ष का अधिकार है
हम्म
और विपक्ष की जिम्मेदारियों में आता है कि वो प्रोटेस्ट करे। तो विपक्ष जब जिम्मेदारी अपनी निभाएगा, प्रोटेस्ट करेगा, सरकार को बुरा लगेगा जाहिर है, लेकिन उसका रिजल्ट ये नहीं होना चाहिए कि आप प्रोटेस्ट करने वाले को संसद से बाहर कर दें।
नहीं, तो ये तो हम देख रहे हैं एक पैटर्न बन गया है, न सिर्फ इस बार, बहुत बार ऐसा हो चुका है और लगातार जो सेशंस बढ़ रहे हैं उसमें ये होता चला जा रहा है कि अगर आप संसद में हंगामा करेंगे, संसद में अगर आप कुछ ऐसी बात करेंगे जो सरकार को चुभ जाए, प्रधानमंत्री को चुभ जाए, तो आप बाहर हो जाएंगे तुरंत ही।
हाँ, ये ये इस, इस साल दो हज़ार तेईस इसी के लिए याद किया जाएगा।
ये एक पैटर्न बन गया है।
पहले तो मान लीजिए इंडिविजुअल एमपीज बाहर हो रहे थे, जैसे संजय सिंह तो गिरफ्तार है, लेकिन उसके पहले वो पेड़ के नीचे बैठे हुए थे।
हम्म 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 हम्म
पिछले सत्र को अगर आप याद करें तो आखिर सांसद संसद में होता है संसद के विधायी कार्यों में पार्टिसिपेट करने के लिए।
हम्म
कोई ऐसा प्रयास जिसमें कि सांसद भाग न ले पाए, इसको बहुत ज्यादा सराहा नहीं जाता है। रजनी पाटिल, उन्होंने एक गलती करी कि प्रधानमंत्री की स्पीच के दौरान लोग जब प्रोटेस्ट कर रहे थे तो उन्होंने अपने मोबाइल फोन से वो वीडियो बनाया और बाहर आकर के पत्रकारों को दे दिया और पत्रकारों ने उसे फिर दिखाया। तो अंदर के प्रोसीडिंग्स को दिखाने का अधिकार केवल Lok Sabha के कैमरों को है या Rajya Sabha के कैमरे को है, आपने कैसे दिखाया?
हम्म
इस आरोप में उनको छह महीना बाहर रखा गया।
हम्म
लोगों ने पूछा उस वक्त कि क्या ये इतना बड़ा अपराध है जिसमें कि आप इतना लंबा आपने कर दिया।
उसी प्रकार संजय सिंह संजय सिंह ने वहां पर जैसा आचरण किया उसके बाद उनको बाहर कर दिया गया। मामला प्रिविलेजेस कमेटी को दे दिया गया। प्रिविलेजेस कमेटी अपना समय लेती है रिपोर्ट देने में और संसद से बाहर। तो देखिए, संसद से जो बाहर रहते हैं उनके उनका जो प्रतिनिधित्व जिसका भी वो कर रहे हैं वो प्रतिनिधित्व तो नहीं हो रहा है।
हम्म हम्म
तो आप उस व्यक्ति को दंड देने के क्रम में उस आवाम को भी दंड दे रहे हैं। आज जैसे ही आपने तैंतीस सांसदों को बाहर किया Lok Sabha के, तो तैंतीस कंस्टिट्यूएंसीज जो है वो अब अनरिप्रेजेंटेड हो जाएंगी।
हम्म हम्म
पहले से ही पहले से ही तेरह अनरिप्रेजेंटेड है, पिछले वीक जो हुआ था
बिल्कुल। हम्म चौदह टोटल।
टोटल चौदह, एक तो खैर उसमें थे, तो तैंतीस और तेरह आपने पहले ही से उनचास
लो हाँ, Lok Sabha, हाँ। हम्म हम्म
छियालीस बना दिए, छियालीस।
छियालीस, फोर्टी सिक्स। हम्म
अब मैं आपको एक और बात बताता हूं, अठारह कॉन्स्टिट्यूएंसीज अभी ऐसी हैं, उन्नीस रादर, जो कि Lok Sabha से विधानसभा चले गए लड़ने के लिए कुछ लोग, इक्कीस तो वही हो गए है ना, तो गए थे, उसमें से बारह तो रिजाइन करके चले ही गए और अन्य अन्य कारणों से कुछ और लोग हैं।
हम्म हाँ हाँ। हम्म
तो टोटल अभी उन्नीस सांसद ऐसे हैं जो कि उन्नीस Lok Sabha सीटें ऐसी हैं जो कि खाली है।
हम्म
तो छियालीस उधर हो गया और इधर उसमें उन्नीस अगर आप जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है पैंसठ, सिक्सटी फाइव।
हम्म पैंसठ।
तो सिक्सटी फाइव प्लेसेस खाली हो गई।
हम्म
और सोचिए कि कितनी बड़ी बात यह है कि उन पैंसठ जगहों में से कोई एक सीट मार्च से खाली है और कोर्ट ने पूछा है कि साहब मार्च से खाली है और अगले अगले अप्रैल मई में और सरकार का गठन होना है तो इतने दिन तक खाली रखेंगे क्या? देखिए, जब जब लोग बाग अपने प्रतिनिधि को चुनकर भेजते हैं तो वो उम्मीद करते हैं कि उनके लिए वो बोले, बात करे और वहां से उनके लिए कुछ राहत मदद वो लेकर के आए। अगर स्कूल में जैसे क्लास होता है और क्लास में टीचर महोदय बाहर कर देते हैं, तो अगर उस तरह की परिपाटी और परंपरा रहेगी तो थोड़ी दिक्कत तो है।
हम्म क्लास से अगर प्रिंसिपल या फिर जो टीचर है वो बाहर करता है तो वो ये देखकर नहीं करता है कि वो इधर का है या उधर का है, वो लड़की है या लड़का है, वो सत्ता पक्ष है या विपक्ष है। लेकिन संसद के अंदर हमें कहना नहीं चाहिए, लेकिन हमको कहना पड़ रहा है कि विपक्ष के ही सांसद क्यों? क्या सत्ता पक्ष के सांसदों की जो भाषा शैली रही है पिछले पांच सालों में, पिछले दस सालों कह लीजिए दो हज़ार चौदह के बाद से, क्या संसद के अंदर अच्छी ही रही है? एक सांसद ऐसा जिसको आपने नजीर के तौर पर बाहर कर दिया हो, या फिर आपने एक दिन के लिए ही, यहां तो पूरे पूरे सेशंस के लिए अनिश्चित काल तक के लिए आपने कर दिए विपक्ष के सांसदों को बाहर, लेकिन यहां एक सांसद ऐसा नहीं जिसको आपने एक दिन के लिए भी किया हो।
हाँ, तो उसमें जाहिर है कि आप बिधूड़ी जी का केस आप रेफर करेंगे,
बिधूड़ी जी का नाम है। और हाल ही में जो ये संसद में ये घटना जो घटी, इसको लेकर आप नजीर तो पेश कर ही सकते थे ना कि आप करते अपने सांसद पे कुछ पूछताछ करके छोड़ दिया।
पर देखिए अब यहां पर आपको सरकार का पक्ष भी समझना पड़ेगा। सरकार का पक्ष देखिए ये है कि अभी हाल में चुनाव हुए, जबरदस्त जीत मिली सत्ता पक्ष को।
हम्म
उसके अलावा जो Lok Sabha के चुनाव हुए थे उसमें तीन सौ से ज्यादा सांसद। तो सरकार का ये कहना है कि जब हम जीत करके इतने लोग आते हैं तो हमारी जिम्मेदारी हो जाती है कि हम सदन को चलाएं और उनके लिए कानून बनाएं जिन लोगों ने हमें जिताकर भेजा है।
हम्म
व्यवधान पैदा करना, रोक पैदा करना, ये विपक्ष का काम है और हम उन्हें रोक पैदा नहीं करने देंगे। हम कानून बनाएंगे, हम जो भी
चुनकर तो वो लोग भी आए हैं,
तो चुनकर वो भी आए हैं, लेकिन हमारे ज्यादा हैं चुने हुए, तो जो ज्यादा वाले हैं उनकी बात उनकी बात सुनी जाएगी।
वो कुछ भी बोलेंगे, नहीं वो कुछ भी बोलेंगे, उनको बाहर नहीं किया जाएगा। ये तो बड़ा
ये अब देखिए ये ये परस्पर लॉजिक है। अब इसी लॉजिक के दरमियान जो है ये फैसले लिए जा रहे हैं जिसमें कि इतने सांसदों को एक मुश्त बाहर कर दिया जा रहा है।
हम्म
और इन परिस्थितियों में INDIA गठबंधन की बैठक मंगलवार को होने जा रही है।
होनी है। तो INDIA क्या तय करेगा? INDIA जब सदन से ही बाहर है तो वो क्या ही तय करेगा? और उसमें ऐसे लोग भी होंगे जो संसद में नहीं है।
हाँ, वैसे लोग भी हैं, पर आप ये देखिए कि कितनी ज्यादा फायर पावर सत्ता पक्ष में आ चुकी है।
हम्म
वो अपने हर फैसले को जस्टिफाई कर रहा है।
और अभी ये नहीं कहा जा सकता कि बानवे की संख्या आगे नहीं बढ़ेगी, हो सकता है कल परसों नरसों।
बिल्कुल नहीं कह सकते, और भी बढ़ सकती है। और आ, ये आरोप भी लगा रहे थे सत्ता पक्ष की तरफ से कि ये जानबूझकर बाहर जाना चाहते हैं, सदन चलने नहीं देना चाहते हैं। वो जो एक संसद पे हमला हुआ है तेरह दिसंबर को, उसको एक मुद्दा बनाना चाहते हैं।
हम्म
अब ये उनकी सोच हो सकती है, हो सकता है सच हो गलत हो, लेकिन इस परिप्रेक्ष्य में बैठक होने जा रही है।
हम्म
और मैं ये पा रहा हूं कि बैठक से एन पहले bjp से लड़ने के पहले congress से विपक्ष के कई दल लड़ रहे हैं।
हम्म
आज ही आ, मैं कई नेताओं से बात कर रहा था INDIA गठबंधन के, प्रियंका चतुर्वेदी हैं, हसन साहब है समाजवादी पार्टी के, ये तमाम नेता, इन लोगों का ये कहना था, संजय राउत साहब है, इन लोगों का ये कहना था कि congress को समझ में अब आ गया होगा, जैसा कि अखिलेश जी पिछले दिनों कह रहे थे कि अगर साथ लड़ते तो नतीजे अलग आते, समझदारी आ गई होगी। तो ये जो समझदारी आ गई होगी congress के बारे में कहा जा रहा है, तो क्या इससे कोई पॉजिटिव नतीजा वहां निकलेगा जब मंगलवार शाम लोग बाग बैठेंगे?
हम्म
देखिए, लड़ाई सिर्फ ये नहीं है कि bjp से लड़ना है, एक लड़ाई जो है वो अंदर में भी चल रही है, और वो लड़ाई ये है कि भाई हम कितना ज्यादा congress को दबाएं, और congress ये कोशिश में है कि हम कितना ज्यादा अपने आप को ऊपर रखें ताकि जो सीट शेयरिंग हो उस वक्त ऐसा ना हो कि हमें सीट के बंटवारे में दबा दिया जाए।
हम्म हम्म
अखिलेश जी को लगता है कि ऐसा ना हो कि समाजवादी पार्टी से ज्यादा सीटें झटक ली जाए।
हम्म
जाहिर है कि ये बात ममता दी को भी लग रही होगी। और तो कुल मिलाकर ऐसा लग रहा है कि जो विपक्षी कुनबा है उसकी ताकत जो है वो अभी क्षीण है, और शायद ये भी बहुत बड़ी वजह है कि सत्ता पक्ष जिस तरह से हमलावर है और जिस तरह से वो अटैकिंग पोस्चर लिया हुआ है, क्योंकि वो पा रहा है कि विपक्ष में वो ताकत नहीं है।
सत्ता पक्ष चाह रहा है कि विपक्ष मुक्त हो जाए, इधर जो INDIA गठबंधन है वो ये चाह रहा है कि congress मुक्त रहे, हमारी ताकत ज्यादा रहे। तो ये बड़ा डेडली कॉम्बिनेशन बन रहा है इलेक्शन से पहले। क्या मतलब congress को इसमें इसका अहम रोल नजर आता है, क्योंकि संसद में भी उनके ज्यादा पावर।
ये ये गुणागणित देखिए आसान होता अगर congress के लिए इस विधानसभा चुनाव में माकूल नतीजे आते, लेकिन नतीजे नहीं आए हैं और उन्हें झेलना पड़ेगा।
हम्म हाँ।
इसमें कहीं कोई शको शुबा नहीं है कि अगर साथ लड़े तभी खड़े रह पाएंगे।
हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी को पिछले दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में दो सौ चौबीस सीटों पर पचास फीसदी से ज्यादा वोट्स मिले थे, more than fifty percent on two hundred twenty four seats.
हम्म हम्म hmm
तो आप ये समझ लीजिए कि चुनौती बहुत मुश्किल है, आसान चुनौती नहीं है कि अगर वो अकेले दम पचास फीसदी ले आ रही है दो सौ चौबीस सीटों पर, तो लड़ाई फिर बचती तो आधी ही सीटों पर है ना।
हम्म बिल्कुल।
तो आपको इतना मजबूत होना पड़ेगा कि बहुत आसानी से जो गैर भाजपा वोट है उनमें विखंडन ना आए, जैसा कि मध्य प्रदेश में हुआ जब अखिलेश यादव प्रचार करते घूमते चले मध्य प्रदेश में अपने चौबीस रैलियों में कि किसी को भी वोट देना, congress को मत देना, और उन्हीं congress के साथ कल वो बैठे नजर आएंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो विषमता है, ये विषमता INDIA गठबंधन की सबसे बड़ी आ, मुश्किल है। और देखिए, ऐसे विषमताओं के साथ भारतीय जनता पार्टी जो अब एक बहुत ही जबरदस्त वेल ऑयल्ड मशीनरी है, इलेक्शन कंटेस्ट करने का उसके पास जिस तरह का अनुभव और रिसोर्स रिच है वो, उसमें तो आपस के इनके कॉन्ट्रडिक्शन इनको खड़ा ही नहीं रहने देंगे।
हम्म अच्छा, ये जो घटना हुई पूरी तेरह तारीख के बाद जो घटना हुई, सांसदों को बाहर किया गया, क्या इसने INDIA गठबंधन को एकजुट होने का फिर से मौका दिया है कि देखिए सत्ता पक्ष जो कर रहा है उसके खिलाफ हमको लड़ना है?
ये मैं पा रहा हूं, यहाँ ये आकलन आपका सही है कि एक रियलाइजेशन, एक बोध है विपक्ष के नेताओं में कि विधानसभा चुनाव के दौरान जो एक गलतफहमियां थी, उसका हमें प्राइस पे करना पड़ा है।
क्योंकि ममता बनर्जी भी बोल रही हैं इस पे, क्योंकि वो संसद में नहीं है, वो वो एक राज्य की मुख्यमंत्री, बावजूद इसके वो बोल रही है, तो नजर आता है कि कहीं ना कहीं हम्म
हाँ, हाँ, बावजूद इसके बावजूद इसके बोल रही है। एक एक भावना दिखी दिखी है कि आपस में लोग बातचीत कर रहे हैं और पत्रकारों से गाहे बगाहे इशारों में या सीधे तौर पर कह रहे हैं कि नुकसान हुआ, लेकिन साथ में ये जोड़ते हैं कि congress को भी अब अपनी असली ताकत का पता लग गया होगा।
हम्म हम्म हम्म
उनकी ताकत है, नो डाउट अबाउट that. देखिए, चालीस फीसदी वोट लेकर के congress आई है तो वो तो वो भी कम बात नहीं है, हर प्रांत में उसे इतने वोट मिले हैं, लेकिन उस चालीस परसेंट में जुड़ना पड़ेगा बाकी वोट्स को, तभी बात बनेगी।
हम्म तभी बात बनेगी।
और इतने से ही बात बन जाए ऐसी भी बात नहीं है। दस ऐसे दल हैं, टेन, जो ना इधर है ना उधर है, और जो गाहे बगाहे भारतीय जनता पार्टी का साथ दे जाते हैं क्योंकि वो पाते हैं कि जो भी ताकतवर है उसका साथ देना है।
हम्म
तो आप तो आप कैसे बहुजन समाज पार्टी और बीजू जनता दल और वाई एस आर रेड्डी congress, इन सबों को कैसे आप कंट्रोल करते हैं ताकि वो INDIA का नुकसान न करे, वो भी तय होना है।
हम्म खेल बिगाड़ने वाले लोग। हम्म हम्म
इसीलिए भारतीय जनता पार्टी की आज की जो आ, आ, आज के जो उनकी शैली है, जो जिस तरह से वो अटैकिंग पोस्चर में है, वो उनकी चुनावी जीत से निकल रही है।
हम्म
वो अचानक से कोई गुस्सा आ गया है उनको, ऐसा नहीं है।
हम्म
और जब तक आप उसी प्रकार के चुनावी जीत के साथ सामने नहीं आएंगे तो सिर्फ संसद में सभापति के आसन के पास जाकर के चिल्लाने से भारतीय जनता पार्टी को हरा दिया जा सकेगा, ऐसा नहीं।
हम्म चलिए देखते हैं क्या होता है। बानवे सांसदों को फिलहाल बाहर कर दिया गया है। INDIA गठबंधन की बैठक होनी है, उससे क्या निकलता है ये देखना सबसे ज्यादा दिलचस्प रहने वाला है आने वाले दिनों में। आपको सारी अपडेट देते रहेंगे। आपको क्या लग रहा है कि इन सांसदों को जो बाहर किया गया है उससे क्या INDIA गठबंधन को मजबूती मिलेगी, क्या INDIA गठबंधन फिर से एकजुट हो पाएगा? क्योंकि विधानसभा के चुनाव में जो हाल ही में हुए हैं उसमें कहीं ना कहीं खटपट या दूरियां देखी गई हैं, तो ऐसे में क्या वो दूर हो पाएंगे? आपको क्या लगता है, हमें कमेंट करके बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया।